दिल्ली के सीम अर्विंद के स्टीवाल के हाउस और एनुवेशन के मामली में पहले उपरा जिपाल वी के सक्सेना ने रिपोर्ट मांगी और आब एंजीटी ने पर्यवरण नियमों के उलंगन के आरोपों की जाच के लिए एक समीती गठिप की है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने मंगलवार को एक सयुक्त समीधी का गठन कर दिया जिसमें दिल्ली के मुख्य सचिव पर्यवरण और वन प्रधाम सचिव दिल्ली शहरी कला आयों के सदस्य और उत्तरी जिला मजिस्ट्रेट शामिल हैं ताकि कथे तुलंगन के बारे में पता लगा जा सके नेशनल ग्रीन वार्त्रेट रंवेशन मामले में एक याजिका के जर्य 2 पर Sumitika घठन किया है के पैड काटनी के मामले के लिए म करगति बांगनन पर कर जवाब दाखिल करने के लिए कहा है रआतरिकरन एंग्रीत थम के स्थेथी का पता लगाने के लिए तब समीति का गठन किया जब एक याजिका में दावा किया गया कि दिली की मुख्यमंत्री के आधिकारिक आवास और उसके आसपास की संपत्तियों पर लोक निर्मान भिवाग पीड़ी द्वारा कुछ निर्मान करने में पर्यवरण ये मान दंडू का उलंगन किया है अधिकरण उस याजिका पड़ सुनवाई कर रहा था जिसमें आरूब लगाया गया है इच्छे फ्लैग स्टाफ रोड मुख्यमंत्री आवास और पैतालेस सैतालेस राजपुर रोड इसके आसपास की संपत्ति को विक्सित करने के दौरान इस्थाई एवं अर्थ इस् शर्त के अनुपालन की आवश्यक्ता के मैत्व को देखते हुए हम एक सयुक्त समीति का गठन करके तथ्यात्मक इस्तिति का पता लगाना आवश्यक समझते हैं पीट में न्याइक सदस्य न्याइमूर्थी सुधी रगरवाल और विशेशियक्द सदस्य एस सैंथिल वैल शामिल थे पीटने दिली के मुखे सचिव और प्रुधान सचिव पर्यवरण और वन के साथ ही दिली शहरी कला आयोग दी यूएसी के एक नामित व्यक्ति और दिली के उतरी जिला मजिस्ट्रेट वाली एक समीति का गठन किया पीट ने कहा समीति की बैठक एक सब्दहा की की तर आहूत की जा सकती है और रिपोर्ट तीन सब्दहा की भी तर प्रस्तूत की जा सकती है समीति किसी अन्य भिवाग या प्रादिकरन के साथ बाचीज करने और इस्तल पर जाने के लिए स्वतंत्र होगी और यह ऑनलाइन या ऑफ्लाइन बैठक कर सकती है एंजीटी ने में दावा किया गया है कि यह निर्माण पूरी तरह से अवैध है बिना डीव एसी की मंजूरी से काम किया गया है साल 2009 में दिली सरकार के आदेश में कहा गया है कि 10 से 20 से अधिक पेड़ों की कटाई की अनुमती मांगने वाले सभी आवेधन उपर कारेवाही होनी चाहिए और फॉरेस्ट कंसर्वीटर को रिपोर्ट देनी चाहिए लेकिन लोग निर्माण भिवाग ने सरकार के इना आदेशों का उलंगन किया है पेड़ों को काट दिया है